भारतीय सिनेमा जगत की जानी मानी फिल्म गजनी ने भारतीय सिनेमा का रुख बदल कर रख दिया था ठ्रिलर और सस्पेंसे भरी ये फिल्म पहली ऐसी फिल्म थी जो कि भारत में सौक कडोर के क्लब में शामिल हुई थी यह फिल्म 2005 में रिलीज हुई फिल्म तमिल फिल्म की रीमेक थी जिस फिल्म में साउस्टार, सूरिया, आसीन और नयंतारा मुख्य भूमिका में नजर आय थे फिर इसके बाद इस फिल्म का हिंदी रीमेक साल 2008 में आया था इन दोनों ही फिल्मों को मशूर डायरेक्टर मुर्गादास ने डायरेक्ट किया था ये दोनों ही फिल्म अपने दौर की सूपर हिट फिल्म में साबित हुई थी खबरों की माने तो 14 साल बाद गचनी का सीक्वल तयाद होने जा रहा है अब बात करें गचनी 2 की तो इस फिल्म में लीड रोल में कौन नजर आएंगे क्या वो आमिर खान हो सकते हैं या फिर साव स्टार सूरिया तो आपको बता दे कि हो सकता है कि सूरिया इस बार बुर्गादास के फिल्म गचनी 2 में नजर आ सकते हैं अब इसका पता तो टीजर देखने के बाद ही पता चलेगा ऐसी ही लेटिस्ट खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूले